हेलो एवरीवन, आज हम Exercise 4.2 के question number 4 को solve करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं question number 4 हमारे पास क्या है। Question number 4 में बोल रहे हैं find two consecutive positive integers, consecutive positive integers sum of whose squares is is 365। हमसे क्या बोल रहे हैं, find two consecutive positive integers whose sum of whose square is 365। ठीक है, अब सबसे पहले जानते हैं कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स क्या होते हैं। कंसेक्यूटिव मतलब क्रमांगत, जो क्रम से इंटीजर्स आए हुए होते हैं। तो कॉमनली हम क्या मानते हैं, कंसेक्यूटिव नंबर्स को x और x प्लस वन मानते हैं, क्योंकि लगातार कौन से आएंगे, जब हम नंबरों में वन वन ऐड करते हुए चले जाएंगे तो हमें कंसेक्यूटिव इंटीजर्स प्राप्त होंगे। तो हमने यहां पर माना let two consecutive positive integers are x and x plus 1। अब क्वेश्चन में क्या दिया है हमारे, हमें क्वेश्चन में दिया है since sum of the squares of both numbers, both integers equal to 365। हमसे बोल रहे हैं कि दोनों जो हमारे पास नंबर हैं x और x प्लस वन, इनके स्क्वायर्स को अगर हम प्लस करते हैं तो आंसर 365 आता है। तो अब इक्वेशन के फॉर्म में इसको लिखेंगे तो हमें क्या मिलेगा, x square plus x plus one square equal to 365। ठीक है, अब हम x प्लस वन के होल स्क्वायर को एक्सपेंड कर लेंगे a प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्मूले से, तो x स्क्वायर प्लस हमें मिलेगा x square plus two x plus one equal to three hundred sixty five। ठीक है, x स्क्वायर और x स्क्वायर हमारे पास हो गया two x square plus two x plus one, three hundred sixty five को ट्रांसपोज कर दिया लेफ्ट हैंड साइड में, तो ये हो गया माइनस का three hundred sixty five equal to zero.
Two x square plus two x, one में से थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव को माइनस करा तो हमें मिला माइनस का three hundred sixty four equal to zero. अब यहाँ पर हम ऑब्जर्व करें two x square plus two x minus three hundred sixty four को, तो इसमें टू का डिवाइड जा रहा है, तो हम इसमें क्या करेंगे, टू से डिवाइड दे देंगे, तो हमें कितना मिल जाएगा, x square plus x minus one hundred eighty two equal to zero. ठीक है, अब हम वन हंड्रेड एटी टू और एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट को मल्टीप्लाई करेंगे और फिर इसके बाद आगे को सॉल्व करेंगे। तो 182 और एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन है तो हमें मिलता है 182, और 182 के ऐसे फैक्टर्स ले हम जिनका सम या सब्ट्रैक्शन किसके बराबर हो, एक्स के कॉफिशिएंट के बराबर हो। तो हम जानते हैं कि 182 जो हमारे पास है उसके जो फैक्टर्स होते हैं थर्टीन इंटू फोर्टीन होते हैं। ठीक है, और यहाँ पर हम ऑब्जर्व करें कि थर्टीन और फोर्टीन में अगर हम फोर्टीन से थर्टीन को माइनस करते हैं तो वन आता है। ठीक है, तो ऐसी सिचुएशन में हम वन एक्स की जगह पर क्या लिखेंगे, x square plus fourteen minus thirteen x minus का one hundred eighty two equal to zero. इसको और सॉल्व किया तो x square plus fourteen x minus thirteen x minus one hundred eighty two equal to zero आया। ठीक है, और x square x square plus fourteen x इनको एक साथ लिया, minus thirteen x minus one hundred eighty two को एक साथ लिया। X square plus fourteen x में हमारा कॉमन क्या आ रहा है, इसमें कॉमन आ रहा है हमारा एक्स और अंदर बच रहा है हमारे पास एक्स प्लस फोर्टीन। ठीक इसी प्रकार से माइनस थर्टीन एक्स और minus one hundred eighty two में माइनस थर्टीन कॉमन है तो माइनस थर्टीन को कॉमन लिया तो अंदर बचेगा हमारे पास x plus fourteen equal to zero. अब यहाँ पर एक्स प्लस फोर्टीन को कॉमन ले लेंगे तो हमें मिल जाएगा x minus thirteen equal to zero. अब इनको अलग अलग करके सॉल्व करेंगे तो हमें x की वैल्यू, दो वैल्यूज मिल जाएंगी, वो मिलेंगी हमें माइनस फोर्टीन और थर्टीन। तो हमसे बोल रहे थे पॉजिटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर बोल रहे थे, तो यहाँ पर माइनस फोर्टीन तो निगेटिव का है तो ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। तो हमारे पास फर्स्ट इंटीजर थर्टीन होगा तो हम यहाँ पर ले लेंगे। So first positive integer is thirteen and second positive integer कितना हो जाएगा, थर्टीन प्लस वन यानी कि फोर्टीन। तो हमारे पास वो positive integer thirteen and fourteen आ जाएंगे, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा।